हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको आफ्टर वी कोलाइड़ ये आफ्टर मुवी का सेकंड पार्ट में आपको एक्स्प्रेंड करने वाला हूँ ओरिजिनल फर्स्ट पार्ट का एक्स्प्रेंशन मैंने पहले ही कर दिया था इसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी आपको अल्डेडी फर्स्ट पार्ट से मुवी के बारे में पता है तो डारेकली शुरू करते हैं मुवी स्टार्ट होती है और हमें रिकैप दिया जाता है रिकैप हमें हार्डेन दे रहा है वो कहता है कि जिस तरह से हर novel में एक love story होती है उसी तरह से Tessa और मेरी भी एक love story थी लड़की ने अपने आपको किसी और को promise किया था उसके बाद अपनी identity ढूंडी वो किसी और के प्यार में पढ़ गए पर उसे धोका ही मिला थोड़ो से जगड़े के बाद वो फिर से एक साथ आ गए फरस्ट पार्ट के ending में हमने देखा था कि Hardin Tessa को एक later लिखता है इसके बाद ये दोनों लेक के पास हमें दिखाये जाते है और हमें लगता है कि एक दोनों के साथ ये है और हार्टिन में कहता है कैसा कुछ भी हुआ नहीं था ये एक real life है तो इतनी जल्दी किसी को भी कोई भी माफ नहीं करता अभी तक Tessa ने हार्टिन को माफ नहीं किया है अभी हमारी second movie की story स्टार्ट होगी फर्स सिन में हम देखते है कि हार्टिन Tessa को कॉल करने के कोशिश करता है Tessa को हार्टिन की वज़े से एक अच्छे से publishing house में paid internship मिली है वो अपने job को seriously लेती है और आज उसका first दिन है वो अभी उसे ignore करती है पर वेसे भी उसे ignore कर ही रही थी वो लिफ्ट के पास पहुचती है तो लिफ्ट उसकी miss हो जाती है लिफ्ट के अंदर Trevor था Trevor हमारा और एक main character है Tessa को लगता है कि Trevor ने जान बुच कर उसके लिए लिफ्ट नहीं रोकी वो उसे बाहर से ही गालिया दे देती है पर Trevor ने लिफ्ट रोकी थी वो फिर से open हो जाती है अब इनका encounter बहुत ही awkward सा है वो उसे sorry कहती है ये दोनों एकी floor पर रुखते है और Trevor भी उसके office में काम करता है Tessa के boss की secretary जिसका नाम है Kimberly ये Tessa से office में मिलती है Tessa को कहा काम करना है ये सब दिखाती है इसमें बहुत सारी mess पड़ी हुई है वो गहती है कि हमारी याद जो भी interns आते हैं कि जाते रुखते नहीं Tessa केती है पर इस internship में लोग तो बहुत interested होते है Kimberly केती है वो तो है पर उन्हें जल्दी से fire भी कर दिया जाता है Tessa को बहुत tension आ जाता है उसे कुछ manuscript दी गई है उसे जल्दी से पढ़ कर उसका review उसे देना है वो रात भर काम करती है और एकी रात में उसने तीन books पढ़ डाली है जो अपने days पर काम करते करते ही सो गई थी उटती है तो directly उसका boss उसके सामने उसने जो books की review दी है ये पढ़ रहा है टेसा ने दीन books पढ़ी है और उसका review भी एकी रात में लीक डाला है ये सब देखकर उसका boss उसे impressed हो जाता है अचानक से उठती है और realize करती है कि रात में वो यही सो गई थी है और embarrassed हो कर अपने boss से स्वारी कहती है उसे लगता है कि अब उसका job चला जाएगा boss कहती है कि जल्दी से चलो हमें conference में चलना है next scene में हम hardin देखते है एक tattoo artist के पास सुआता है एक बड़ा सा tattoo बनवाने वाला है तो artist कहती है कि इससे तुम्हें बहुत दर्थ होगा वो से alcohol offer कर दिये hardin कहता है बड़े से investor अब यहां आने वाले है तुम दोनों को उन्हें हमारी company में invest करने के लिए convince करना है टेसा के बास सही से कपड़े नहीं थे तो Kimberly और वो जाकर shopping करकर आते है इन दोनों में थोड़े सी bonding होई रही है तो Kimberly टेसा को बता दिये मैं और मेरे boss हम दोनों में सिर्फ boss और secretary यह है एक relationship नहीं है उनकी wife की death हो जाने के बाद वो बहुत या अकेले थे उसके बाद भी एक साल तक हम में कुछ भी नहीं था और अचानक हम एक दूसरे के प्यार में पढ़ गया वो कहती है कि love बहुत ही unpredictable होता है टेसा भी इससे agree कर सकती है रात में investor से मिलने boss Kimberly टेसा और Trevor यह सब night club जाने वाले है टेसा का address देखकर सब उसके बहुत तारीफ करते है लब में Trevor टेसा से पुछता है क्या तुम्हारे लिए मैं कोई drinks वगरा ला सकता हूँ टेसा कही थी कि नहीं आजकल उसके पास बहुत ही कम पैसे है वो कुछ भी जादा afford नहीं कर पाती वो कहती है घर से office आने तक उबर में बहुत सारे पैसे मेरे खर्च हो जाते है थोड़ी देर में investor इनके पास आकर बैठता है उसने एक pot में बहुत सारी alcohol लाई है वो इनसे एक ही चीज़ कहता है कि आज रात हम बहुत मज़े करेंगे और ये सब मिलकर बहुत पीते है अब टैसा बहुत ही ड्रंक हो चुकी है डांस फ्लोर पर आती है थोड़े सा डांस करती है तक उसे एक लड़के में हार्डिन दिखता है उसके पास जाती है और उसे kiss कर लेती है थोड़ी देर में realize करती है कि वो हार्डिन नहीं था तो जल्दी से उसे दूर हो जाती है हार्डिन में उसके friends के साथ एक पार्टी में आया हुआ था इस पार्टी में उसकी ex girlfriend Molly भी थे फर्स पार्ट से हमें पता है कि मॉली की वज़े से हार्डिन और टेसा का ब्रेकप हुआ था मॉली हार्डिन को बहुत पसंद करती है तो उसके पास आकर वेटती है हार्डिन उसे नीचे किरा देता है जब वो जा रहा होता है तो मॉली कहती है अभी तक उस घटिया लड़की से तुम मुवाण नहीं कर पाया हाडिन उस पर जाता ध्यान नहीं देता बाहर आने पर उसे टेसा का कॉल आता है टेसा कॉल पर कहती है कि मैं कितनी ब्यूटिफुल हूँ तुम मुझे अब मिस कर रह हाडिन समय जाता है कि अब बहुत ही ड्रंक है उसे पूछ भी लेता है उसे टेसा की चिंता होती है तो कहता है कि तुम जहां कई भी हो मैं जल्दी से वहां आ रहा हूँ इसके बाद ट्रेवर फिर से होटेल में जाने वाला था वो टेसा से गुडबाय कहने के लिए आया प बातों बातों में टेसा वाइन का ग्लास ट्रेवर पर गिरा देती है वाइन के दाग को दोने में अगर लेट हो गया तो यह कभी भी नहीं जाएगा इसलिए ट्रेवर को जल्दी से कपड़े निकालनी के लिए कहती है ट्रेवर सिर्फ अपनी अंडर्वेर में था तभी हा हार्डिन ट्रेशावर को इसी तरह से देख लेता है उसे लगता हूँ कि हाझासे का आंसर क funktion का चाहती है वो तुम्हें इससे क्या फरक पड़ती है वो उसके पास आ रिजिस्ट करने की कोशिश करता है और यह फिर इंटिमेट हो जाते हैं जब सुबह होती है तब टेसा रियलाइज करती है कि उसने क्या किया था बहुत एलेट हो चुकी है वो इसका बोस का भी कॉल उसे आ चुका है वो जल्दी से अपने सब कपड़े बेहनती है वो हार्डे के साथ इंटिमेट हुआ था नीचे आकर टेसा ट्रेवर से मिलती है ट्रेवर को सौरी कहती है ट्रेवर कहता है कि वो सिच्वेशन ही ऐसी थी हाडीन फिर अपने स्टेप ब्रदर लैंडन से एडवाइस लेने के लिए आता है वो यह था है कि मैंने बहुत सारी गलतिया की है पर मैं टेसा से बहुत प्यार करता हूँ लैंडन उस पर बिल्यू नहीं करता पर उसे वो कन्वियंस कर देता है हार्डर उसे पूछ रहा था कि उससे क्या करना चाहिए लैंडन फिर टेसा को टेक्स्ट करता है उसे कहता है कि हार्डीन मेरे पास आया था वो बहुत ही सौर के सब कैलकुलेशन्स किये थे वह कंक्लूड करकर टेसा से कहता है कि अगर तुमने कोई कार रेंड कर ली तो तुम्हारे बहुत सारे पैसे बचेंगे टेसा है सुनकर बहुत ही खुश हो जाती है एकसाइडमेंट में उसे वह किस भी कर लेती है फिर उसे रेलाइज होता है कि गलत था और पीछे हो जाती है टेसा और हार्डिन जब रिलेशन्शिप में थे तो एक साथ ही रह रहे थे उसकी कुछ चीज़े अब भी उस घर में है तो वहाँ वो पहुशती है लेंडन ने टे इसमें कार्ड ही जिसमें लिखा हुआ है ये गिफ्टो ओपन करती है तो एक कार्ड में लिखा हुआ है तुम्हारे जो भी सब फेवरेट बुक्स है ये इसमें मैंने इंस्टॉल कर दिया ये एक किंडल रिडर है वो घर में ही थी तब अचानक से हार्डिन और उसकी मदर वहाँ पहुच जाती है, मदर टेसा को देखकर बहुत ही एक्साइटेड है, वो कहती है कि तुम तो बहुत ही ब्यूटिफुल हो, मदर ने इमेजिन किया था कि टेवर को पसनाने वाली लड़की बहुत ही अजीब होगी, पर टेसा नॉर्मल है तो उसे बहुत खुश होती है टेसा हार्डिन से बुचती है, तुमारी मदर को हमारे बारे में क्यों बता नहीं है, हार्डिन कहता है कि मैं रिलेशनशिप में था, तो बहुत ही खुश थी, मैं इतनी जल्दी उसे ब्रेक अप के बारे में नहीं बताना चाता था, टेसा भी समझ लेती है और खेहती है कि इसे वो पोस्पोन कर देती है, राप में टेसा और हार्डीन एक साथ ही सोते हैं, उन्हें लगता है कि आपने आप पर कंट्रोल कर सकते हैं, इवेंच जो जी वो कंट्रोल नहीं कर पाते हैं, और इंटिमेट हो जाते हैं, सुबा होने पर हार्डीन की मौम से गुडबाय लेक टेसा अपनी मौम से मिलने के लिए पहुच जाती है, घर के बाहर उसका एकस बॉइफरेंड नोवा भी उससे मिलता है, वो कैसे है, ये एक दुसरे से पूछते हैं, और बातो बातों में नोवा उससे पूछ लेता है, कि तुम्हारे फादर के साथ चो भी डील है, या तु हुआ है, मदर कहती है कि तुम्हें धुर्णने के लिए तुम्हारे फादर आये थे, पर मैंने यहाँ से उन्हें भगा दिया, ऐसा को बहुत गुसा आता है, और वहां से चली जाती है, डारेक्ली वो हार्डीन के पास आती है, रात में हार्डीन को एक बुरा सपना आता है प्रिवियस पार्ट से हमें मालूम है कि हार्डिन के फादर एक ड्रंक थे, उन्होंने गैंग से बहुत सारे पैसे लिये थे, एक दिन जब वो पैसे लेने के लिए घर पर आया, तब हार्डिन के मॉम से उन्होंने जबरदस्ति की, हार्डिन के मॉम के साथ जो भी गलत हो रह करते हैं मदर कहती है कि जब हार्डिन तुमसे मिला तब उसे नाइट्मेर्स आना बंध हो चुका था मदर ने फीगर आउट कर लिया है कि हार्डिन और टेशा के बीच में कुछ तो गलत हो चुका है टेशा भी एगरी करती है कि उसने मुझे पहुत बड़ा जुट बोला था उसे वो हर्ट हो चुकी थी जब हार्डिन उठता है तो टेशा के पास आता है उसे एक कार्ड देता है इस कार्ड में लिखा हुआ है कि तुम्हारा परफेक्ट यह है टेशा बुछती कि यह क्या है लास्ट टाइम मैं खुद गिफ्ट नहीं दे पाया था तो एक गिफ्ट नहीं आती तो बहुत बाहर वो गिरता है तेसा फिर उसे योगा करने के लिए लेकर आती है योगा करते करते हैं यह दोनों डॉन अनों हो जाते हैं गर आकर intimate होते हैं अचानक से टेसा को ओफिस से कॉल आता है एक कुमर्ली का है किम्बरली और बॉस को कुछ काम से बाहर जाना पड़ेगा बॉस को एक छोटा सा सरन है तो इसकी जिम्यदारी वो टेसा को देखकर वहाँ से चली जाती है इस छोटे बच्चों पर हार्डीन नजर रखता है और बातों बातों में बच्चा हार्डीन से गालिया सीख जाता है रात में एक हिम्बरली बॉस के बेटे को ले जाती है वो जाते जाते हार्डीन से कहती है कि टेसा के साथ तुम जब होते हो तो तुम्हारा बेस्ट वर्जन होते हो Hardin हसता है और कहता है क्या ही इतना obvious है अग Christmas आने वाला है तो Hardin Tessa को एक beautiful necklace gift करता है Tessa कहती है कि मुझे नहीं लगा था कि हम Christmas में एक साथ होंगे उसने उसके लिए कुछ भी नहीं लाया है Hardin कहता है कि मुझे सिर्फ एक chance दो हम फिर से सही से सब कुछ कर सकते है Tessa भी इसके लिए मान जाती है इसके बाद दोनों office में ही intimate हो जाते है Next time हम देखते है कि Hardin के father ने एक party रखी है इस party में Hardin की mother को भी invite करते है Hardin पहली अपने father को hit करता है party में उसके father bragging करने लग जाते है उनकी life वो सही से जी रहे है पर Hardin को लगता है उसकी mother सही से नहीं जी पाती है वो उन पर गुसा है तो father उसे एक दूसरे कमरे में लेकर जाते है Hardin केता है कि बहुत सारी चीज़े अब तुमने सही कर लिये पर फिर भी mother से तुमने apologize नहीं किया है उस राज जो भी हुआ उसके बाद तुम्हें mother के साथ रहना चाहिए था उसका opposite तुमने किया और हमारी life से तुम चले गए गुसे में अपने father को भी पंच कर देता है Hardin को ऐसा नहीं करना चाहिए था तो mother इस पर बहुत गुसा होती है वो अब यहां से जा रही है वो कहती है कि जिस तरह से तुम anger में रहते हो सब bad decisions लेते हो ऐसा ही अगर करते रहे तु सिर्फ अपनी ही नहीं तो टेसा की भी life बरबाद कर दोगे यहां से वो चली जाती है घर आकर भी Hardin बहुत drink करता है और सो जाता है टेसा कोई अच्छा नहीं लगता जब वो ओफिस आती है तो फिर से ट्रेवर से मिलती है इन्हें देर रात तक काम करना था तो बहार से कुछ food मंगबा लेते है बाते करते करते Hardin के बारे में सब कुछ वो ट्रेवर को कहती है जाते जाते ट्रेवर टेसा से कहे कर जाता है तुमारे और Hardin की बीच में जो भी कुछ है इसका अंत सही नहीं होगा ट्रेवर को अपनी कंपनी में ही एक प्रमोशन मिल चुका है तो एक नई लोकेशन पर वो जाने वाला है यह उनकी लास्ट मिटीं है टेसा जब घर पर आती है तब उसे उसके बॉस का कॉल आता है टेसा ने बहुत अच्छे से काम किया है तब उसे अच्छे सी जॉब पोजिशन मिलने वाली है जिस जगा पर ट्रेवर जाने वाला था उसे वही जॉब मिली है Hardin अब जरा सा नॉर्मल है उसका गुसा अब खतम हो चुका है Hardin के फ्रेंज ने उसे पार्टी के लिए बुलवाया था पर ये टेसा के लिए अनकमवर्डेबल होगा इसलिए वह जा नहीं रहा था टेसा कहती है कि मुझे कोई प्रॉलम नहीं है हम जा सकते हैं पार्टी में आकर Hardin के फ्रेंज के साथ बहुत ही ड्रंक हो जाती है इस पार्टी में Hardin थोड़े टाइम के लिए गायब हो चुका था जब वह वापस आता है तो टेसा और मॉली एक दूसरे से बात कर रहे है मॉली टेसा को टीज करकर उसे रोक लेती है यह थी है कि एक दो ट्रिंस के लिए तुम्हें रुकना चाहिए यह हैंग आउट करते हैं और डिसाइड करते हैं कि ने टूथ और डेर का गेम खिलना चाहिए लास्ट मुवे में हमने देखा है कि इसी गेम से सब को स्टार्ट हो था मॉली टेसा से पूछती है कि हार्डिन ने तुम्हें धोका दिया पर फिर भी तुम उसके साथ हो तुमारा वो फर्स लव था इसलिए तुम उसके साथ हो टेसा मॉली को स्लट बुलाती है इन दोनों में इसे फाइट हो जाती है और एक दूसरे को बहुत मारती है हार्डिन फिर टेसा को दूर ले कर जाता है एसा हस्ते हस्ते कहती है कि फाइट करकर मुझे बहुत अच्छा लगा वो मॉली को हेटी करती थी यह सब बाहर आ चुका है यह दोनों फिर उपर के रूम में आकर एक दूसरे के साथ इंटिमेट हो जाते है अब यह पार्टी से निकल रहे थे तब हार्डिन को उसके एक फ्रेंड मिली हार्डिन ने उसे कहा कि हमारे बीच आज राज जो भी हुआ यह किसी को भी मत बताना उसने कहा कि वरी मत करो मैं किसी को भी नहीं बताऊंगे यह सब डेसा ने सुन लिया हार्डिन थोड़े टाइम के लिए गायव था तब उसे लगा कि दूनों इंटिमेट हो गए यह वाहर आकर उससे बहुत ही गुसा हो जाती है हार्डिन कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं था तब गलत फाहव हे हैं पर डेसा मानती ही इस fight में हार्डिन डेसा में क्याता है कि मैं बहुत Try करता हू तब में convince करने के लिए कि मैं तुमसे फिर से Cheat नहीं करनाए पर फिर भी तुम मानती है यह करने में कोई पॉइंट ही नहीं ह। जैके कर वहाँ से वो चला जाता है, सुबा होने पर ये दोनों रिलाइज करते हैं कि ये दोनों बहुत ही गलत थे, इन्हें फिर से फाइट नहीं करने चाहिए थी, टेसा हार्डीन को कॉल करने की कोशिश करती है, पर उसकी बैटरी डेट है, वो फिर वरीड होकर उसे प्लस में हैं, और एम्बूनस आगे जा रही है, वो भागते बागते इस एम्बूनस को चेज करता है, पर उसे पकड़ नहीं पाता, वो केस होस्पिटल में गई है, ये उसे मालूम नहीं है, वो हर होस्पिटल को कॉल लगाता है, उसे डूढ़ने की कोशिश करता है, अगर तुम सच्चुच में उससे पैयर करते हो तो तुम उससे जाने दोगे यह कहकर वो फोन रख देता है तेसा जब ठीक हो जाती है फिर से उनके अपार्मेंट में आती है वहाँ पर हार्डिन में उसके लिएक लेटर लिखा है इस लेटर में लिखता है कि हम दोने एक मैं हमेशा तुम से प्यार करूंगा और जल्दी से भूल भी नहीं पाऊंगा तुम भी शायद टाइम के साथ मुझे भूल जाओगी लेटर पढ़ने के बाद टेसा हार्डिन को कॉल करने की कोशिश करती है पर हार्डिन ने गुसे में अपना फोन तोड़ दिया था वो अ अगर लोग को फर्गयों करोगे तब ही तुम सही में खुश रह पाओगे हार्डिन को लगता था कि उसकी मदर बहुत याके लिए पर मदर कहती कि ऐसा कुछ भी नहीं है उनके ही नेवर को डेट कर रही है वो एक अच्छी रिलेशन्शिप में है मदर फिर कहती है कि टेसा एक साथ थे ट्रेवर फिर टेसा से सच बोल देता है गहता है जब तुम होस्पिडल में थी तब हार्डिन का मुझे कॉल आया था मैंने उसे जो भी कहा जो भी किया वो गलत था पर मैं तुमारे साथ जब होता हूं तब वो साइड मेरे बाहर आ जाती है इंडायक लिए वो पीचे से आती है कि मैंने कोशिश की कि में तुमसे दूर हूँ पर मैं रह नहीं पाया टेसा फाइनली से माफ करती है हर्डीन हमसे कहता है कि फाइनली हमारी स्टोरी की हापी एंडिन हुई यहा हम देख सकते है कि हाड़ीन ने और एक टैट्टू बनवाए हुआ है इसमें लिखा हुआ है कि इस दिन के बाद में कभी भी तुमसे जुदा नहीं होना चाहता अब मुवी के लास्ट में एक क्लिफ हैंगर आता है हार्डिन और टेसा स्टीट से जा रहे थे तो एक बेगर जैसा आदमी उनके पीछे आ गया वो टेसा से बात करना चाहता था हार्डिन न उसे पकड़ लिया टेसा ने जब इसे करीब से देखा तब रियलाइस किया कि उसके ही फादर है अब उसके फादर की क्या स्टोरी है यह सस्पेंस क्या है यहां मैं नेक्स्ट मुवी में पता चलेगा इसी तरह से हैं मुवी एंड हो जाती है अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो फ्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा मैं बहुत सारी मुवी लेकर आधे रहता हूँ तो फ्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेए बेल नोटिविशन आएकों दमाने में मत भूले यानि कि आपको सब मुवीज मिलते रहे हैं हम फिर से मिलेंगे और एक ने मुवीज के साथ तब ते के लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिये